आज भी भारत में हर रोज चार दलीत महनों पर बलातकार होते हैं हर रोज दो दलुत समुदाई के व्यक्तियों की हत्या होती है और हर अठ्रा मिनिट पर एक एट्रो सिटी की घटना होती है ये केवल चिंता का नहीं हमारे देश के लिए आज बहुत बड़ी शर्म का विसाई है जिस गुजरात मोडल को पूरे देश के उपर थुफा गया मैं उसी गुजरात से आता हूँ और हम लोगों ने देखा है कि इसी गुजरात मोडल के कारण पिछले आज दस सालों में रुहित व्यमूला की संस्तानी खत्या होती है गाई के नाम पर सर्याम भरबजार उना में दलीत योगों की चमड़ी उतारी जाती है बिल्ली में रविदास के मंदीर को तोड़ा जाता है एट्रोसिटी सेक को खतम करने की कोशिस की जाती है अमिड कराइट को दलीत मूमेंट के साथियों को नेक्सलाइट बोल कर भीमा कोरी गाउं के केस में जैलों में डाला जाता है और हर संबव तरीके से दलीत आंदूलन को कुचलने की कोशिस की जाती है सामाजी किन्याई के मुद्दे पर दो बात रखनी है संत रविदास, संत कबीर, नानक, ग्यान देव, नाम देव, तुकाराम भक्ति आंदूलन और सुफी संतों की परंपराओं के इस मुल्क में 2022 के, 2023 के भारत में आज भी छुआ छुद जिन्दा है आज भी एक इनसान को दुसरे इनसान का मेला ढोना पड़ रहा है आज भी भारत में हर रोज चार दलीत मेहनों पर बलातकार होते है हर रोज दो दलुत समुदाई के व्यक्तियों की हत्या होती है और हर अठ्रा मिनिट पर एक एट्रोसिटी की घटना होती है ये केवल चिंता का नहीं हमारे देश के लिए आज बहुत बड़ी शर्म का विसए है बाबा सब मंबिड करने समविधान बनाया और सामाजिक न्याई की बात की हम लोग साफ तोर पे मानते कि नए भारत का निर्मान तब तक मुम्किन नहीं है जब तक इस देश के हरे कोने में सामाजिक न्याई को सुनिस्चित न किया जाए लेकिन इन परिस्टितियों में कॉंग्रेस पार्टी ने अपने संगठन में दलीत आदिवासी, OBC और मुस्लिम समुदाई को 50% से जादा सामिल करने की जो कोशिस की है जो पहल की है उसका मैं तहदिल से स्वागत करता हूँ और आज इस मंच पर से पूरे भारत के दलीत आदिवासी, OBC समुदाई के साथियों को ये भी कहना चाहता हूँ कि चुकी मैं गुजराब से हूँ चुकी मैंने मुदी साथ को नजदीक से देखा है, उनकी राजनिती को करीब से देखा है मैं कहना चाहूंगा कि नरेंद्र मुदी इस मनुवाद परसोनिफाइड इस दोर में मनुवाद को मस्बूत करने का सबसे ज़्यादा काम भाजपा और RSSS ने किया है और इसलिए कॉंग्रेस के कारे करताओं से भी मेरा अपील है कि सामाजी इकनाई की इस लड़ाई को जहां पर भी दलीतों के उपर अत्याचार हो आदिवासियों के उपर अत्याचार हो, गुमन्तु समुदाई के उपर अत्याचार हो केवल कॉंग्रेस पार्टी के S.C.S.T.O.B.C. और माइनोरिटी डिपार्टमेंट के साथी नहीं पुरी कॉंग्रेस पार्टी साथ में मिलकर लड़े दलित समूदाई के साथियों के तौर पे भी हम लोगों का कर्तव ये बनता है कि जब बिलकिस बानू के बलात कारियों को जैल में सो छोड़ा जाए तो हम लोग भी और मुस्लिम समूदाई के साथियों के साथ खड़े रहे जो बिलकिस बानू के मुद्दे पर बोल रहे तो साथियों संगठन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी के भीतर दलीत आदिवासी ओबीसी और मुस्लिम समूदाई को योग्य प्रतिन धित्व मिले जहाँ पर कॉंग्रेस पार्टी की सरकार है वहाँ पर दलीत आदिवासी ओबीसी समूदाई के लिए जो नीतिया बनी है वो पूरुन रुप से लागू हो और आरेसेस और भाच्पा के खिलाब हम लोग मोर्चा बुलंद करें सामाज इकन्याई प्रस्तापित होगा तब ही हम लोग कह पाएंगे कि नए भारत का निर्मान हो रहा है सम्विधान लागू हो रहा है इसी बात के साथ मैं अपनी बात को खतम करूँगा जए बीम जए भारत